Welcome to tackle the exam friend. अगर आप इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल का आइकन को दबाकर मेरे प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त करें। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें जिससे मैं और वीडियो बना सकूं। इसको लाइक करें और कम देखने के बाद कमेंट करें। modern history की जो एमसीक्यू सीरीज चल रही है वो आपके बीईओ और प्रत्येक टीचिंग exam, UPSC, पीसीएस आदि में सभी में डी ट्रिपल एस बी में, सुपर tet में इम्पोर्टेंट होगी। आइए देखते हैं। modern history का लगभग लास्ट सेशन चल रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्रिप्स मिशन, भारत छोड़ो आंदोलन, व्यक्तिगत सत्याग्रह, अगस्त प्रस्ताव, इन्हें क्रम से लगाना है। तो अगस्त प्रस्ताव है 1940 का, व्यक्तिगत सत्याग्रह भी 1940 का है, लेकिन ये अक्टूबर है, ओ सी टी अक्टूबर। भारत छोड़ो आंदोलन है 1942 अगस्त, इसीलिए इसे अगस्त क्रांति कहते हैं, अगस्त 1942। और क्रिप्स मिशन है मार्च 1942। तो आप लगा सकते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा four three two one, four three one two, option B. Next question देखते हैं, इन्हें मिलान करना है। तो ये फजल ए हुसैन ये हैं पंजाब से संबंधित हैं ये, और साहेब शाहिद सुहरावर्दी ये संबंधित है बंगाल से, इब्राहिम रहीमतुल्ला संबंधित है बम्बई से, अब्दुल बारी संबंधित हैं यूपी से। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्हें भी मिलान करना है। ये क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं और इनमें बहुत से कंफ्यूज होते हैं, इसलिए ये अच्छे से देख लीजिएगा। पी एस शिवस्वामी अय्यर ये संबंधित हैं नेशनल लिबरल फेडरेशन, और मुन्ना स्वामी नायडू ये संबंधित है जस्टिस पार्टी, मेडेलिन स्लेड संबंधित है महात्मा गांधी के सहयोगी, स्लेड ये महात्मा गांधी के सहयोगी हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट। नरसिंह चिंतामणि उद्योग से संबंधित हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा two three one four, option C. Next question देखते हैं। प्रति सरकार और न्यायदान मंडल, ये फोर यानी सतारा में भारत छोड़ो आंदोलन, प्रति सरकार और न्याय मंडल की स्थापना हुई। मोहन सिंह और निरंजन सिंह गिल, ये Indian national are-, army Mohan Singh ने स्थापित करी थी, तो थ्री। और बी सी दत्त, तो ये हैं आर आई एन विद्रोह, आर आई एन विद्रोह। रॉयल इंडियन नेवी जो विद्रोह हुआ था उसी में है, तो ये टू। और जाति सरकार मिदनापुर मिदनापुर कहाँ है? बंगाल में, तो ये है वन। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B four three two one. Next question देखते हैं, बारदोली सत्याग्रह। तो बारदोली सत्याग्रह ये सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन्हें सरदारी की उपाधि इसी सत्याग्रह में मिली थी, यहाँ की महिलाओं ने ये दी थी। बारदोली कहाँ है? गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है बंगाल किसान विद्यालय, ये है एन जी रंगा संबंधित है इससे। बंगाल प्रजा पार्टी ये फज, फजलुल हक इसी से संबंधित है। बकास्त संघर्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती, ऑप्शन वन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ए का two four three one. Next question देखते हैं, गोलमेज, इन्हें सबको क्रम से लगाना है। तो गोलमेज हुआ 1931 में, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना हुई 1935 में, दांडी मार्च 1930 में, और बिलिंगडन का अध्यादेश ये हुआ 1933 में। तो ये क्रम से लग जाएंगे three one four two, option C three one four two. Next question है, इन्हें फिर मिलान करना है इनका। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज्य के लक्ष्य को अपनाया गया, ये हुआ उन्नीस सौ उनतीस। नेक्स्ट है नौजवान सभा, भारत सभा गठन हुआ जब साइमन कमीशन आया 1927, और इसी बटलर आयोग भी यहीं 1927 का ही है। नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन जिसमें मौलिक अधिकारों को अपनाया गया था, इसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल 1931, और लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष थे जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। उपनिवेशवाद साम्राज्यवाद के विरुद्ध ब्रुसेल्स सम्मेलन ये हुआ 1928 में वन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C four three two one, option C four three two one. Next question देखते हैं, प्रफुल्ल चाकी ये किससे संबंधित हैं? ये हैं मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 में जो हुआ था, प्रफुल्ल चाकी। सुखदेव लाहौर षड्यंत्र केस से संबंधित हैं, जो लाहौर के केंद्रीय जो विधानसभा असेंबली थी उसमें बम फेंका था। अशफाकुल्ला खां संबंधित हैं काकोरी षड्यंत्र कांड 1925 का है ये टू। और गणेश घोष ये संबंधित है चटगांव आर्मर रेड कांड, पैंसठ लोगों ने यहाँ पर इसे आर्मर जो थे इन्हें लूटा था। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका option C four one two three. Next question देखते हैं, गिरनी कारागार संघ, इन घटनाओं को सभी को क्रम में लगाना है। तो इसका सबसे पहले हुई जैतो मोर्चा फाइव, फिर हुआ थ्री तूतीकोरिन की घटना, फिर गिरनी संघर्ष, फिर गुरुवायूर मंदिर और फिर सुरमा घाटी, ऑप्शन बी। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, स्किप कर सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक खुदाई खिदमतगार संगठन का संस्थापक था? तो ये खुदाई खिदमतगार के खान अब्दुल गफ्फार खां, इन्हें सीमांत गांधी भी कहते हैं या दूसरे गांधी, फ्रंटियर गांधी। और इन्होंने लाल कुर्ती दल का गठन किया था, लाल कुर्ती दल। और आप कमेंट करके बताइए कि जो भारत रत्न इन्हें भी मिल चुका है, भारत रत्न के भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले विदेशी कौन थे? नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न घटनाओं पर विचार कीजिए। तो ये देखते हैं, स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई? 1923 में। और कांग्रेस लीग समझौता हुआ 1916 में, जलियांवाला बाग 1919 13 अप्रैल, और चौरी चौरा कांड 1922। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option three two one four. Next question देखते हैं, अगस्त प्रस्ताव 1940 अंग्रेज लाए थे द्वितीय विश्व युद्ध में भारत को सम्मिलित करने के लिए। और पूना समझौता 1932 का है, लेकिन सितंबर का। और तृतीय गोलमेज सम्मेलन भी 1932 का है, नवंबर का। तृतीय गोलमेज जो सम्मेलन है नवंबर 1932 का है। और सांप्रदायिक अधिनिर्णय अगस्त 1932 का है। तो कितना क्लोज है आप ध्यान रखिएगा, नवंबर, अगस्त और सितंबर में कौन-कौन से क्या हुए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा four two three one, option B. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, अब्दुल कयूम खान, तो ये संबंधित हैं उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत। हकीम अजमल दिल्ली से संबंधित है। चौधरी खलीम उज़्ज़मा ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है। फजलुल हक ये संबंधित है बंगाल से। Four one three two option B correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इन्हें सुमेलित करना। सुभाष चंद्र बोस संबंधित हैं इंडियन स्ट्रगल फॉर फ्रीडम, ये बुक मोस्ट इंपोर्टेंट है, इन्हें ध्यान रखिएगा, ये किसी भी पेपर में आ सकती हैं बड़े आराम से। तो सुभाष चंद्र बोस संबंधित हैं Indian struggle for freedom. Abul Kalam Azad संबंधित हैं India wins freedom. Rajendra Prasad India divide did, India divided. Jawaharlal Nehru whither India, option. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा three one four two, option C. Next question है, इन्हें देखना है। तो लाहौर अधिवेशन 1930 में पूर्ण स्वराज, और कराची अधिवेशन में मौलिक अधिकार, फैजपुर अधिवेशन में जो मूलभूत कृषि भूमि कार्यक्रम की शुरुआत, और रामगढ़ अधिवेशन शोले का रामगढ़ ध्यान रखो, रामगढ़ अधिवेशन में 1940 में इम्पोर्टेंट है ये हुआ अधिवेशन, और इस दिन राष्ट्रीय एकता की बात कही गई। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B four three one two. Next question है, निम्न व्यक्तियों पर विचार किए, जे बी कृपलानी, अजय घोष, षणमुखम चेट्टी और जॉन मथाई। स्वतंत्रता के प्रारंभिक वर्षों में ये विरोधी थे, मतलब जो कांग्रेसी सरकार बनी थी तो ये प्रमुख विरोधी थे। तो ये थे जे बी कृपलानी, षणमुख चेट्टी और जॉन मथाई। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन हाँ, जॉन मथाई विरोधी नहीं है। इसका करेक्ट आंसर होगा वन टू, यानी जे बी कृपलानी और अजय घोष विरोधी हैं, option C. Next question, Bharat छोड़ो आंदोलन किसके समग्र नेतृत्व में चलाया गया था? तो ये नेतृत्व विहीन था, क्योंकि जितने भी नेताओं थे बड़े बड़े उन्हें जेल में पकड़ कर डाल दिया गया था। तो जो अरुणा आसफ अली और उषा मेहता महिलाएं थीं, इन्होंने ही नेतृत्व इनने भी किया था, लेकिन फिर भी नेतृत्व विहीन था ये। कहीं कहीं जगह पे सब अपने अपने हिसाब से आंदोलन चला रहे थे और अहिंसक भी हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने अद्वितीय साहस और सुयोग्य योद्धा के गुणों से परिपूर्ण होने के कारण किसे भारत बाधा नाम से जाना गया? तो ये थे जतीन्द्र मुखोपाध्याय, जतीन्द्र नाथ मुखोपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्डिंग बम कांड में मृत्युदंड दिया गया था। तो ये बेचारे बाल मुकुंद बच्चे थे, इन्हें मृत्युदंड दे दिया, सिर्फ याद करने के लिए बता रहा हूँ मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का हीरा कहा जाता है, तो ये कहा जाता है मोस्ट इम्पोर्टेंट गोपाल कृष्ण गोखले। और क्या आप बताइए कि इन्हें क्या जो हमारे महात्मा गांधी है उनका राजनीतिक गुरु कहा जाता है, और सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु कहा जाता है सी आर दास, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो नेहरू ने राष्ट्र को अपना पहला संबोधन दिया था तो ये किस नाम से दिया था? A tryst with destiny, a trusty trust with destiny. Next question है, स्वतंत्रता के पश्चात कौन सी रियासत यथास्थिति बनाए रखने की पक्षधर थी? तो ये थी हैदराबाद। और नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद, जम्मू कश्मीर समस्या को किस तिथि को भारत सरकार संयुक्त राष्ट्र यूएन संघ में ले गई थी? तो ये ले गई थी 30 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस। एक दो दिन बाद 1948 लग जाता, तो आप याद रखिएगा लास्ट के कुछ दिन। स्वतंत्रता के बाद भी फ्रांस के कौन से भारतीय क्षेत्र में थे, कौन से अधीन फ्रांस के थे? तो ये था चंद्रनगर, माहे और पांडिचेरी तीनों, तो उपरोक्त सभी। इसमें पांडिचेरी और माहे तो आप जानते हैं, चंद्रनगर कहाँ पे है? ये है बंगाल में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। ये आपके सुपर tet, बीईओ और जो भी पीसीएस, यूपीएससी सभी exam में, प्रत्येक गवर्नमेंट exam में इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप इसे अधिक से अधिक सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर, लाइक करें। वंदे भारत।